मध्य प्रदेश में तीन दिनों तक पल्स पोलियो अभियान चलेगा जिसमें पांच साल के बच्चों को हर घर जाकर पोलियो की दवा पिलाए जाएगे। उपमुख्य मंत्री राजेंदर शुकला ने कहा कि नोने हालों के सुरक्षा में कोई भी जुक निखी होने दी जाएगी। ये बात डिप्टी सीएम ने पल्स पोलियो अभियान के शुभार्म के मौके पर कखी। देखे खास रिपावर्ट। उपमुख्य मंत्री राजेंदर शुकला ने जय प्रकाश शुकित साले पारिसर में पोलियो ड्रॉप पिलाकर मध्य प्रदेश में राजटी पल्स पोलियो अभियान का शुभार्म किया। उपमुख्य मंत्री शुकला ने कहा कि हमारा मध्य प्रदेश वर्स 2008 से आज तक पोलिय मुक्त बना हुआ है उन्होंने प्रदेश के समस्त नागरी को अभी भावकों से अपील की है कि अपने नौनिहालों के सुरक्षा में कोई भी चूप ना होने दे कि अपने भी चूप नवजासे देखे पाँ वस्तक्ति आई कि पुषित है तो इस दो दूब्रूद जीवाई जी दो गोड़ी जीवाई गाइए ताद दो गोड़ीयों तकी पुलाई जाए तक बने आपके आना सके साथ्यां के उतने अभ्यांत कारम हो लुए पचीजिन त जाए तक बनाए तक झाए तक जान थे तरवजा जाए तो 우ी जर लिए तरवड़ीयों कि गाइए तक बचाथ कर से तील जिशुए तक सी थीजिदी आए। प्रदेश को पोलियो मुक्त बनाने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी जाएगी केंद्रों में पोलियो पिलाने का बूथ बनाए गया है एक करोड 45 लाख से जाधा डोजेश की बिलस्टा की गई है उपमुक्यमांद्री ने कहा कि 25 जून से प्रदेश में दस्तक अभियान शुरू किया जा रहा है इस अभियान में हर घर जाकर स्वास विभाग का अमला दस्तक देगा अभियान में बच्चों की वैक्सिनेशन के साथ साथ अन्य जाँच भी की जाएगी और आवश्रक्ता नुसार अपचार की वैवस्था भी की जाएगी और प्रदेश का कोई भी जीरो से पाँच वर्स के बच्चे को साथ से विभाग का अमला एप्रोच करेगा और कोई भी बच्चा बंची दिन रह जाए इस चीज़ चिंता करते हुए हम अपने लेक्षों को प्रात्व करेंगे मेरा आप सब से भी निवेदन है प्रदेश के नागर को से निवेदन है इन तीन दिनों में आप सब भी आगे आएं और जीरो से पाँच वर्स के जितने भी बच्चे हैं उनको प्राग उन्होंने ली के नहीं ली इसकी चिंता करें उनको भूथों में ले जाने का प्रयास करें 23 जून से 25 जून तक प्रदेश व्यापी अभियान चलाया जा रहा है प्रदेश में 5 साल तक के लगभग 1 करोड 11 लाख बच्चों को लक्षित किया गया है Bureau Report, Amp News, फोपाल